Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel nursing notes. और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे placenta के बारे में। यह टॉपिक Midwifery and Gynaecology जो सब्जेक्ट है GNM nursing and BSc nursing दोनों स्टूडेंट्स के लिए। GNM nursing में थर्ड ईयर के लिए एंड बीएससी नर्सिंग में फोर्थ ईयर स्टूडेंट्स के लिए है। placenta का अर्थ होता है अपरा, ठीक है, अपरा इसका हिंदी में अर्थ होता है। अब इसके अंदर हम पढ़ेंगे इसके फंक्शन के बारे में एंड इसका जो जनरल इंट्रोडक्शन है उसके बारे में। नॉर्मली पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हो गया आपका फीटस, ठीक है, एंड ये हो गया placenta, ये आपका placenta है। यहाँ पे जो बीच में आपको दिखाई दे रहा है ये है कॉर्ड, Umbilical Cord, ठीक है। ये वाला जो सरफेस है आउटर सरफेस, ठीक है, ये जुड़ता है मैटरनल यूट्रस से एंड जो फ्रंट वाला जो पार्ट है वो जुड़ेगा फीटस से, किसके थ्रू? Umbilical Cord के थ्रू। तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। Placenta is an important organ during pregnancy. गर्भ अवस्था के दौरान placenta एक महत्वपूर्ण अंग होता है, मतलब एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है। कब? प्रेगनेंसी के दौरान। नेक्स्ट सेकेंड पॉइंट है, placenta is an fleshy and discoid structure developed from trophoblast layer of fertilized ovum and maternal decidua. Placenta fleshy तथा डिस्कोइड स्ट्रक्चर होती है। इसका डेवलपमेंट फर्टिलाइज्ड ओवम की ट्रोपोब्लास्ट जो लेयर्स होती है एंड मैटरनल डेसिडुआ से होता है। मैटरनल डेसिडुआ मतलब एंडोडर्म जो लेयर होती है यूट्रस की, उसको कहते हैं हम मैटरनल डेसिडुआ, ठीक है। तो ये थी इसकी नॉर्मल डेफिनेशन भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, it is attached to uterine wall and attached to the foetus by umbilical cord. जैसे कि अभी हमने इमेज में बताया कि जो आउटर जो सरफेस है, ठीक है, ये जुड़ता है यूटेराइन वॉल से एंड जो इनर जो सरफेस होता है वो किससे जुड़ता है? फीटस से। किसके थ्रू? Umbilical Cord के थ्रू। नेक्स्ट पॉइंट है, it is help in maintaining pregnancy and performing important function of foetus. और यह क्या करता है? Placenta प्रेगनेंसी को मेंटेन करता है और फीटस के इम्पोर्टेंट फंक्शंस करता है, जैसे कि रेस्पिरेशन, एंडोक्राइन सिस्टम के कौन-कौन से ग्लैंड्स इसमें से सिक्रेट होते हैं, इस तरीके से, ठीक है। तो ये था इसका जनरल इंट्रोडक्शन। नॉर्मल पोजीशन की बात करें तो ये आपका दिखाई दे रहा है, ये हो गया यूट्रस, ठीक है, मैटरनल यूट्रस हो गया, यहाँ पे वेजाइनल हो गई, एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है ये आपका हो गया placenta, ठीक है, placenta हो गया, एंड यहाँ पे Umbilical Cord से फीटस जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये इसकी नॉर्मल पोजीशन हो गई। अब placenta के बहुत सी अबनॉर्मलिटीज भी होती है, वो हम अगली क्लासेस में पढ़ेंगे। अब बात करेंगे Function Of Placenta. इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ Function Of Placenta के बारे में ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे placenta के डेवलपमेंट के बारे में। तो सबसे पहला फंक्शन है रेस्पिरेटरी फंक्शन। फीटस के लंग्स मैच्योर नहीं होते हैं, इसलिए placenta के द्वारा डिफ्यूजन की प्रोसेस O2 तथा CO2 का आदान प्रदान होता है। मतलब कि फीटस के लंग्स मैच्योर नहीं होते, इस वजह से जो है डिफ्यूजन जो प्रोसेस होती है वो placenta के थ्रू होती है। मदर के ब्लड से फीटस O2 को ग्रहण करता है, मतलब फीटस जो होता है मदर के ब्लड से O2 लेता है और अपनी CO2 को मदर के ब्लड में ट्रांसफर कर देता है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो मदर के ब्लड में ट्रांसफर कर देता है, ठीक है। तो ये इसका फर्स्ट फंक्शन हो गया, रेस्पिरेटरी फंक्शन। नेक्स्ट फंक्शन है सेकेंड, एक्सक्रीटरी फंक्शन। फीटस की किडनी टेंथ वीक से कार्य करना आरंभ कर देती है, ठीक है। मतलब कि फीटस की जो किडनी है टेंथ वीक से अपना कार्य करना प्रारंभ कर देती है, परंतु यूरिया, यूरिक एसिड व क्रिएटिनिन आदि वेस्ट सब्सटेंस का एक्सक्रीशन placenta द्वारा मैटरनल ब्लड में किया जाता है। मतलब बाकी के जो वेस्ट सब्सटेंस है वो कहाँ पे placenta के ब्लड के अंदर निकाल देगा। तो ये इसका सेकेंड फंक्शन हो गया, ठीक है। Next function number third, nutritive function. Foetus अपने पोषक तत्व मदर से प्राप्त करता है, मतलब फीटस जो होता है वह मदर से अपने न्यूट्रिटिव जो तत्व होते हैं वो प्राप्त करता है। यदि मदर का न्यूट्रिशन अपर्याप्त हो तो, यानी कि मदर का जो न्यूट्रिशन है वो उसके लिए इनफ हो गया है, मतलब अपर्याप्त है, तो फीटस को न्यूट्रिशन देने हेतु मदर के टिश्यू में स्टोर न्यूट्रिएंट्स का अपघटन होता है। मतलब कि मदर के टिश्यू से उसको न्यूट्रिएंट टूट टूट कर मिलेगा, यानी विघटन होकर मिलेगा, ठीक है, डिस्पोजेबल भी होकर उसको प्राप्त होगा। इसीलिए मदर की डाइट सभी आवश्यक पोषक तत्वों से युक्त होनी चाहिए। मतलब कि मदर की जो डाइट होती है जिसके अंदर सभी प्रकार के पोषक तत्व उपस्थित होने चाहिए। तो ये था third point, nutritive function. Next fourth function है placenta का। Placenta मेम्ब्रेन के कारण placenta एक बैरियर की तरह कार्य करता है। Placenta के अंदर क्या होता है, एक मेम्ब्रेन होती है जिसकी तरह एक बैरियर की तरह काम करता है। इस बैरियर के कारण अननेसेसरी लार्ज मॉलिक्यूल्स या कुछ हार्मफुल सब्सटेंस एवं ड्रग मदर के ब्लड से फीटस तक ट्रांसफर नहीं होती है। इसके थ्रू क्या है, अननेसेसरी जो है लार्ज मॉलिक्यूल्स है और harmful substance and drug, mother कोई भी ड्रग्स लेती है तो वो फीटस तक नहीं पहुंचता है, ठीक है। इसलिए क्योंकि इसके अंदर बैरियर प्रेजेंट होता है। तो ये था इसका fourth function. Next function number fifth, endocrine function. Placenta mother में एक अतिरिक्त ग्लैंड की तरह कार्य करता है। मींस मदर में placenta एक एंडोक्राइन सिस्टम की तरह भी कार्य करता है। तो इसके द्वारा चार हार्मोन सीक्रेट होते हैं। तो सबसे पहला है human chorionic gonadotropin hormone, HCG hormone कहते हैं। सेकेंड हार्मोन है ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन हार्मोन, जिसको एचपीएल के नाम से जानते हैं। एंड नेक्स्ट थर्ड वन है progesterone hormone and last one है एस्ट्रोजन हार्मोन। ये चार हार्मोन क्या है, placenta सीक्रेट करता है मदर में, ठीक है। नेक्स्ट फंक्शन है function number six, enzyme function. Placenta के द्वारा कई एंजाइम्स बनते हैं जो हार्मोन के सिंथेसिस तथा मेटाबॉलिज्म में हेल्प करते हैं। और placenta के द्वारा जो एंजाइम सीक्रेट होते हैं, ठीक है, वह हार्मोन के सिंथेसिस और मेटाबॉलिज्म में हेल्प करते हैं। तो इसके द्वारा तीन ऐसे एंजाइम सीक्रेट होते हैं। Following enzymes are made by placenta, जो आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं, यह तीन एंजाइम क्या है, placenta बनाता है। तो सबसे पहला है एल्केलाइन फॉस्फेट, सेकेंड है ऑक्सीटोसिन्स एंड थर्ड वन है डायमिन ऑक्सीडेस, ठीक है। ये तीन एंजाइम्स placenta सीक्रेट करता है।
नेक्स्ट लास्ट फंक्शन है प्रोटेक्शन। placenta का लास्ट फंक्शन है प्रोटेक्शन। placenta फीटस को कई इन्फेक्शन से सुरक्षा प्रदान करता है। मतलब placenta फीटस को बहुत सी इन्फेक्शन डिजीज है, ठीक है, उससे भी क्या है इम्यूनिटी या सुरक्षा प्रोवाइड करता है। placenta द्वारा मैटरनल आईजीजी फीटस में ट्रांसफर होता है और placenta के द्वारा क्या है मैटरनल जो आईजीजी है फीटस में ट्रांसफर होगा, जो फीटस को इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। जो आईजीजी जो होता है वो फीटस को क्या है इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। तो ये थे इसके सेवन क्या है फंक्शन। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे रिगार्डिंग आपका आठ नंबर का क्वेश्चन बन सकता है placenta, placenta के फंक्शन और placenta के डेवलपमेंट के बारे में। डेवलपमेंट के ऊपर वीडियो नेक्स्ट आपको मिल जाएगी। और भी जो midwifery and gynaecology के जो सब्जेक्ट है, ठीक है, उनके भी नोट्स आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप देख सकते हैं। Fetal Circulation, इसके बाद umbilical cord and amniotic fluid के बारे में, इसके बाद लेबर की फर्स्ट स्टेज और कौन-कौन से टाइप्स होते हैं लेबर में उसके बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा placenta क्या होता है, इसके फंक्शन क्या होते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.